Hello everyone, welcome to my channel Shivamani vlogs. आज मैं Unbox करने जा रहा हूँ आपके सामने एक TP link का वाईफाई बूस्टर, या जिसे आप वाईफाई रेंज एक्सटेंडर भी कह सकते हैं। तो इसकी सीरीज़ है AC1200 और इसका मॉडल नंबर है RE305। तो बहुत प्यारा सा ब्लू कलर का इसका बॉक्स है, छोटा सा, और बॉक्स पे टॉप पे TP link की ब्रांडिंग और नीचे जो राउटर है हमारा उसका एक फ़ोटो लगा के उन्होंने ओवरव्यू दे रखा है कि कैसा लगता है लुक में। और बॉक्स के बारे में अगर मैं आपको और डिटेल में बताऊं तो इसके ऊपर लिखा हुआ है world number one provider of network products, then कुछ स्पेसिफिकेशन दे रखी है राउटर की जिनके बारे में हम आगे बात करेंगे। और इसकी एक साइड पे दे रखा है अगेन TP link की ब्रांडिंग और ये वाईफाई का कुछ स्पेसिफिकेशन दे रखी है, एक्सटर्नल एंटीनाज हैं, सिग्नल इंडिकेटर्स है, wall plug and play design है, प्लस बहुत इजीली सेटअप हो जाता है। और ये कुछ इसकी रेंज के बारे में बता रखा है, प्लस TP link की ऐप डाउनलोड करने के लिए आपको एक क्यूआर कोड दे रखा है जिसे आप इजीली स्कैन करके डायरेक्टली TP link की ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे आप गूगल यूज़र हो चाहे आप एप्पल यूज़र हो। तो ये कुछ इसकी स्पेसिफिकेशन दे रखी है कि 5 गीगाहर्ट्ज़ पे कितना आएगा, 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में किस कितना आएगा, कितनी रेंज को है ये कवर करेगा। और यहाँ पे कुछ पैकेज के कंटेंट्स हैं। और ऊपर की तरफ अगेन TP link की ब्रांडिंग प्लस 3 ईयर वारंटी का आपको एक स्टिकर लगा हुआ मिल जाएगा। और नीचे की साइड कुछ इसका serial number, model number and जो मैन्युफैक्चर है उनकी डिटेल्स मिल जाएगी, एमआरपी मिल जाएगा। जैसे कि आप देख पा रहे हो एमआरपी कुछ 6500 का है, बट मार्केट में आपको ऑफलाइन या ऑनलाइन काफ़ी कम प्राइस पे मिल जाएगा। तो फटाफट से खोल लेते हैं इसका बॉक्स। तो ये कुछ ऐसे स्लाइड अप होके बॉक्स खुलेगा और सबसे ऊपर आपको मिल जाएगा राउटर। तो इसको रख देते हैं साइड पे, जिस पे अगेन TP link की ब्रांडिंग है। इसको निकाल लेते हैं बाहर। काफ़ी अच्छा सा क्यूट सा लग रहा है यार ये, और बहुत लाइट वेट है। और बाकी देख लेते हैं हमारे बॉक्स के अंदर क्या क्या कंटेंट्स हैं। तो सबसे ऊपर आपको मिल जाएगी एक क्विक इंस्टॉलेशन गाइड, जिसमें दे रखा होगा कि कैसे कैसे इसको कॉन्फ़िगर करना है, कैसे Install करना है। तो कुछ इस तरीके से ये दे रखा है। इसके अलावा कुछ एक लाइसेंस नोटिस है जो हमारे काम का नहीं है, या देखना होगा तो हम बाद में देख के आपको बता देंगे अगर कुछ इन्फॉर्मेटिव या कुछ ज़रूरी होगा। तो इन चीज़ों को रख देते हैं साइड और उठाते हैं और राउटर के बारे में करते हैं बात।
तो कुछ इस तरीके का है राउटर देखने में। ऊपर TP link की ब्रांडिंग है, दोनों साइड पे रोटेटेबल एंटीनाज हैं और दोनों एंटीना खोल के कुछ ऐसा सा लगता है ये राउटर। और ऊपर की बात करें तो एक बहुत बड़ा सा बटन दे रखा है और कुछ एलईडी लाइट्स दे रखी हैं। तो जो बटन दे रखा है वो है WPS का। देन जो फर्स्ट एलईडी है वो है पावर की, सेकंड सिग्नल की कि आपका इंटरनेट कनेक्शन आ रहा है या नहीं आ रहा। थर्ड एंड फोर्थ आपकी बैंड्स की दे रखी है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ एंड 5 गीगाहर्ट्ज़, क्योंकि ये जो है ये डुअल बैंड सपोर्ट करता है। और इस तरफ आपको एक इंडियन 2 पिन प्लग मिल जाएगा जिसको आप इजीली प्लग एंड प्ले करके यूज़ कर सकते हैं। देन अगेन साइड पे अपना हीट अप हो जाए तो थोड़े से एयर वेंट्स दे रखे हैं इसके, काफ़ी अच्छा बना रखा है। और नीचे आपको आर जे फोर्टी फाइव का एक लैन पोर्ट दे रखा है ताकि आप डायरेक्टली इसमें लैन लगा के इसको कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। और उसी के साथ आपको एक रीसेट का बटन दे रखा है। तो ये हमारा सॉकेट लगा हुआ है, तो मैं इसको यहीं पे एक बार Install करके दिखा देता हूँ। जस्ट आपको इसको इंसर्ट करना है किसी भी सॉकेट में एंड बटन को ऑन कर देना है, तो इसकी लाइट्स आ जाएंगी सारी की सारी। तो ज़रा सा वेट करते हैं हम। तो ये देखिए पावर इंडिकेशन आ गया है, दैट मीन्स ये ऑन तो हो गया है। तो अभी इसको 10 टू 15 सेकेंड्स छोड़ देते हैं ताकि ये अपना नेटवर्क वगैरह सब जो भी है वो हमारी सर्च में आ जाए फ़ोन की, जो भी इसके वाईफाई नेम है। देन हम इसको कॉन्फ़िगर करते हैं। तो गाइज़ इसको कॉन्फ़िगर करने के लिए आपको एक फ़ोन या कोई भी लैपटॉप कुछ भी चलेगा, फ़ोन भी कोई भी चल जाएगा, चाहे आपके पास एप्पल का कोई फ़ोन हो या एंड्रॉयड बेस्ड फ़ोन हो, आपके पास फ़ोन होना चाहिए जिसमें कोई भी एक ब्राउज़र होना चाहिए। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन या लैपटॉप की सेटिंग्स में जाना है और वहाँ पे ओपन करनी है वाईफाई की सेटिंग्स, जिसमें आपको वाईफाई नेटवर्क को करना है सर्च, और आपको इस एक्सटेंडर के नाम से दो वाईफाई कनेक्शन मिलेंगे दोनों बैंड के, क्योंकि ये डुअल बैंड है तो दो नाम आएंगे, एक 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का, एक 5 गीगाहर्ट्ज़ का। तो आपने उन दोनों में से किसी एक को कर देना है सेलेक्ट। तो जैसे कि मैंने 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाला सेलेक्ट किया है तो इसमें आ जाएगा अभी नो कनेक्शन, क्योंकि हमने कॉन्फ़िगर नहीं किया तो इंटरनेट कनेक्शन तो इसमें आ ही नहीं सकता। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कि इंटरनेट कनेक्शन अवेलेबल नहीं है, बट आपको इसके साथ कनेक्ट रहना है। तो मैं इसको ऑप्शन को कर देता हूँ सेलेक्ट। तो अब चलते हैं और फटाफट से करते हैं बाकी की सेटिंग्स। तो इसके बाद आपको अपने फ़ोन पे कोई भी ब्राउज़र खोलना है, यूआरएल ओपन करना है। यूआरएल की डिटेल्स मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा ताकि आप इजीली वेबसाइट को एक्सेस कर सकें। तो ये है tplinkrepeater.net। जैसे ही इस वेबसाइट को ओपन करोगे तो ये आपसे एक पासवर्ड के लिए बोलेगा, तो आप पासवर्ड कुछ भी डाल सकते हो, चाहे आप अपना नाम और 4 डिजिट का कोई नंबर डाल दो जैसे मैंने डाला है, तो कोई ऐसा इशू नहीं आएगा। तो फटाफट से पासवर्ड डालते हैं।
और उसके बाद आपको स्टार्ट भी कर देना है क्लिक। देन ये फाइव सेकेंड्स तक स्कैन करेगा आपके आसपास के जितने भी वायरलेस वाईफाई जो नेटवर्क आ रहे होंगे उनको एक बार स्कैन करेगा ताकि इसको पता लगे कि आपके वाला नेटवर्क कौन सा है। तो ये स्कैनिंग होगी है डन। तो मैं आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं कि मेरे वाईफाई का नाम है क्लिक here for wifi, जिसको मैंने कर लिया है सेलेक्ट। अब मुझे यहाँ पे की डालनी है, अपने वाईफाई का जो पासवर्ड है वो डालना है, तो मैं फटाफट से वो डालता हूँ। तो भाई पासवर्ड मैंने डाल लिया है, अब मैं प्रेस कर देता हूँ नेक्स्ट। तो हमारा 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाला नेटवर्क जो है वो हमारा कनेक्ट हो चुका है। अब हमें 5 गीगाहर्ट्ज़ वाले कनेक्शन के लिए वाईफाई सेलेक्ट करना है। तो सेम कनेक्शन मैंने सेलेक्ट किया और पासवर्ड भी मैंने सेम डाल दिया। तो जो एक्सटेंडर है उसका नेम भी सेम रहेगा, जो मेरे मेन वाईफाई का नाम है बूस्टर का नाम भी वही रहेगा। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो इसमें सारी डिटेल दे रखी है, 2.4 एंड 5 गीगाहर्ट्ज़ वाले दोनों की डिटेल दे रखी है। इसको कर देता हूँ अप्लाई और एक्सटेंडर हो रहा है रीबूट, ताकि जो है मेरी सेटिंग्स वो सारी की सारी अप्लाई हो जाए और वाईफाई जो है मेरा वो कनेक्ट हो जाए बूस्टर के साथ। तो ये कुछ आपको कॉन्ग्रेचुलेशन आएगा, एक कंफर्मेशन आएगा कि आपका जो है वो कनेक्ट हो चुका है। आपको एक सेलेक्ट करके फिनिश पे क्लिक करना है। अब जो है आपका बूस्टर वो आपके मेन वाईफाई से कनेक्ट हो चुका है और आपकी रेंज काफ़ी बढ़ चुकी है कि अब आप देख पा रहे हो दोनों बैंड्स पे लाइट आ गई है। पावर की लाइट पहले से आ रही थी, सिग्नल पे भी लाइट आ गई है, प्लस 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाले पे भी लाइट आ गई है एंड 5 गीगाहर्ट्ज़ वाले पे भी लाइट आ गई है। दैट मीन्स हमारा जो है इंटरनेट कनेक्ट हो गया है बूस्टर पे। अब हम इसे कहीं पे भी घर में इंस्टॉल कर देंगे और अपनी रेंज को एक्सटेंड कर सकते हैं किसी भी रूम में। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और आप अपना फीडबैक मुझे कमेंट्स में भेज सकते हो। Thank you so much, thanks for watching, stay blessed.